नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
कोयला खदानों में पचहत्तर प्रतिशत स्थानीय लोगों को नौकरी। मुख्यमंत्री hemant Soren ने केंद्रीय कोयला मंत्री प्रहलाद जोशी से मुलाकात के दौरान झारखंड में मौजूद खदानों में पचहत्तर प्रतिशत स्थानीय लोगों को नौकरी देने का सुझाव दिया है। उन्होंने कहा कि ऐसा होने से स्थानीय स्तर पर उठ रहे विवाद एक हद तक स्वतः समाप्त हो जाएंगे। इस दौरान राजमहल तालझारी कोल परियोजना, हुर्रा कोल परियोजना, सियाल कोल परियोजना को चालू करने में आ रही बाधाओं को दूर करने पर विचार किया गया। इसके अलावा यहां के खदानों की नीलामी को लेकर भी चर्चा हुई। 20 नवंबर तक बारिश। मौसम विभाग ने पूर्वानुमान किया है कि 15 नवंबर तक राज्य में कई स्थानों पर बारिश हो सकती है। बता दें 14 नवंबर को कहीं-कहीं बारिश होगी। वहीं 15 नवंबर को राज्य के दक्षिणी भाग में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश का अनुमान है। 16 नवंबर को मौसम शुष्क रहेगा। 16 से 18 नवंबर तक थोड़ी राहत मिल सकती है। फिर 19 और 20 को बारिश का पूर्वानुमान किया जा रहा है। 29 दिसंबर को फूलमाला लेकर राज्य स्तरीय समारोह में पहुंचेंगे पारा शिक्षक। पारा शिक्षकों ने शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो द्वारा 29 दिसंबर को उनके स्थायीकरण व वेतनमान से संबंधित नियमावली लागू किए जाने की घोषणा होने के आश्वासन दिए जाने के बाद 15 नवंबर को राज्य स्थापना दिवस पर प्रस्तावित विरोध कार्यक्रम स्थगित कर दिया गया है। बता दें अब पारा शिक्षक 29 दिसंबर को हेमंत सरकार के दो वर्ष पूरे होने के अवसर पर आयोजित राज्य स्तरीय कार्यक्रम में फूलमाला लेकर पहुंचेंगे। एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा का प्रतिनिधिमंडल शनिवार को मंत्री के बुलावे पर उनके आवास पर पहुंचा। प्रतिनिधिमंडल के साथ मंत्री की वार्ता हुई, जिसमें पारा शिक्षकों ने स्थायीकरण, वेतनमान की नियमावली लागू करने में हो रही देर पर असंतोष जाहिर की। मंत्री ने शिष्टमंडल को आश्वस्त किया कि 29 दिसंबर को पारा शिक्षकों की नियमावली लागू करने की घोषणा होगी। खराब मौसम के कारण नौ विमान डाइवर्ट। खराब मौसम और लो विजिबिलिटी के कारण बिरसा मुंडा एयरपोर्ट रांची पर उतरने वाले नौ सेवा विमानों में डाइवर्ट किया गया। हालांकि कोई भी फ्लाइट रद्द नहीं हुई। इसमें रांची से दिल्ली जाने वाली पाँच फ्लाइट, रांची से बेंगलुरु जाने वाली दो फ्लाइट, एक रांची से लखनऊ जाने वाली और एक रांची से चेन्नई जाने वाली फ्लाइट डाइवर्ट की गई है। बता दें सभी फ्लाइट कोलकाता एयरपोर्ट के लिए डाइवर्ट की गई थी। इस कारण रांची एयरपोर्ट पर उतरने वाले यात्रियों को कोलकाता एयरपोर्ट पर घंटों इंतजार करना पड़ा। विजिबिलिटी की स्थिति पहले से सामान्य होने पर ही सभी को इंतजार करना पड़ा। इनमें इंडिगो, विस्तारा, गो एयर और एयर इंडिया का विमान शामिल था। अधिकतर विमान तीन घंटा विलंब से उड़ान भरा।
16 नवंबर से ऑनलाइन भरे जाएंगे सातवीं संयुक्त सिविल सेवा के लिए फॉर्म। झारखंड लोक सेवा आयोग की सातवीं संयुक्त सिविल सेवा मुख्य परीक्षा में शामिल होने के लिए ऑनलाइन फॉर्म 16 नवंबर से 15 दिसंबर तक भरे जाएंगे। आयोग ने शनिवार को इस संबंध में सूचना जारी कर दी है। साथ ही ऑनलाइन फॉर्म भरने को लेकर विस्तृत दिशा निर्देश भी जारी कर दिया है। बता दें, प्रारंभिक परीक्षा में सफल घोषित बयालीस सौ तिरानवे अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा में शामिल होने के लिए ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे। मुख्य परीक्षा अगले साल जनवरी माह में आयोजित होगी। आयोग द्वारा शीघ्र परीक्षा का कार्यक्रम जारी करेगा। 15 नवंबर से सामान्य रूप से चलेगी सभी ट्रेन, हटेगा स्पेशल टैग। रेलवे में यात्रा करने वाले यात्रियों के लिए खुशखबरी है, अब उन्हें बढ़ा हुआ किराया नहीं देना होगा। बता दें, दक्षिण पूर्व रेलवे में 138 एक्सप्रेस मेल व 24 पैसेंजर ट्रेन 15 नवंबर से सामान्य रूप से चलेगी। दक्षिण पूर्व रेलवे ने शनिवार को इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। बता दें, कोविड नाइन्टीन के कारण जून 2020 से कई ट्रेनों को स्पेशल ट्रेन के रूप में चलाया जा रहा था। इसमें यात्रियों को स्पेशल ट्रेन पर 1.3 गुना किराया लिया जा रहा था। साथ ही सभी तरह की रियायत और आरक्षण बंद कर दिया गया था। वाटर टैक्स में वृद्धि को लेकर मेयर ने खोला मोर्चा। वाटर टैक्स में वृद्धि को लेकर मेयर आशा लाकड़ा ने राज्य सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। 17 नवंबर को मेयर राजभवन के समक्ष धरना पर बैठेगी। शनिवार को रांची नगर निगम कार्यालय में संवाददाता सम्मेलन में उन्होंने इसकी जानकारी दी। मेयर ने कहा कि राज्य सरकार ने वाटर टैक्स में अप्रत्याशित वृद्धि कर आम लोगों पर अनावश्यक आर्थिक बोझ डाला है। साथ ही उन्होंने इसे जन विरोधी नीति बताते हुए शहरवासियों समेत सभी सामाजिक, धार्मिक व राजनीतिक संगठनों से अपील की है कि वे इन जन आंदोलन में शामिल होकर इसका विरोध करें। दस जिलों के 680 शिक्षक अभ्यर्थियों को मिलेगा नियुक्ति पत्र। राज्य के 10 गैर अनुसूचित जिलों में झारखंड के स्थापना दिवस पर आयोजित समारोह में हाई स्कूल के 680 शिक्षक अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। इतिहास और नागरिक शास्त्र विषय के अभ्यर्थी हाई स्कूल के शिक्षक के रूप में नियुक्त होंगे। बता दें, स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने सभी जिलों को इसकी तैयारी पूरी करने का निर्देश दिया है। विभागीय निर्देश के बाद संबंधित सभी जिला स्कूलों के आवंटन की प्रक्रिया पूरी कर रहे हैं। जिला स्तर पर आयोजित समारोह में जिलावार इन शिक्षक अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र सौंपा जाएगा। रांची के आठ लाख से अधिक लोगों ने नहीं ली दूसरी डोज। रांची जिला प्रशासन को टीकाकरण के आंकड़े तैयार करने में काफ़ी परेशानी हो रही है। बता दें, जिले के आठ लाख से अधिक वैसे लोग हैं जिन्होंने अभी तक दूसरी डोज नहीं ली है। ये लोग कहाँ हैं, इसकी जानकारी जुटाने में प्रशासन जुटा है। स्वास्थ्य विभाग ने रांची जिला का जो आंकड़ा उपलब्ध कराया है, उसके अनुसार जिले में कोरोना से बचाव के लिए पंद्रह लाख उनचालीस हज़ार छः सौ उनहत्तर लोगों ने पहली और छः लाख अंठानवे हज़ार पाँच सौ आठ लोगों ने दूसरी डोज ली है। ऐसे में आठ लाख इकतालीस हज़ार एक सौ इकसठ ऐसे लोग हैं जिन्होंने पहली डोज ली है, लेकिन अभी तक दूसरी डोज नहीं ले सके हैं।
झारखंड राज्य स्थापना दिवस परेड समारोह चौदह को। झारखंड राज्य स्थापना दिवस परेड समारोह का आयोजन रांची के डोरंडा स्थित झारखंड सशस्त्र पुलिस वन में रविवार को होगा। समारोह के मुख्य अतिथि मुख्यमंत्री hemant Soren और विशिष्ट अतिथि गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग के प्रधान सचिव राजीव अरुण एक्का होंगे। पुलिस सूत्रों ने बताया कि समारोह के दौरान पुलिस अलंकरण दिवस पर संतावन पुलिस कर्मियों को मुख्यमंत्री सम्मानित करेंगे। कार्यक्रम में झारखंड पुलिस के डीजीपी सहित अन्य वरीय अधिकारी मौजूद रहेंगे। ओबीसी आरक्षण के मुद्दे पर अपनी ही सरकार के खिलाफ खड़ी हुई कांग्रेस। झारखंड कांग्रेस ने राजनीतिक के मैदान में ओबीसी कार्ड खेला है। बता दें, ओबीसी को 27 प्रतिशत आरक्षण देने के सवाल पर कांग्रेस के विधायक खुद ही सरकार के खिलाफ मुखर दिख रहे हैं। मुख्यमंत्री hemant Soren के आवास पर उनकी धमक देखने को तब मिली जब कांग्रेस के तमाम विधायक और सरकार में शामिल मंत्री प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर के साथ अपनी बात रखने के लिए एक साथ पहुंचे। इसके साथ ही नियुक्ति के दौरान भाषा के चयन विवाद पर भी कांग्रेस विधायकों ने फिर से अपनी चुप्पी तोड़ी है। राज्य की बागडोर मुख्यमंत्री hemant Soren के हाथ में नहीं बल्कि बिचौलियों के हाथ में है, रघुवर दास। भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने शनिवार को दावा करते हुए कहा कि झारखंड में झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेतृत्व वाली सरकार किसी भी क्षण गिर सकती है, क्योंकि राज्य की बागडोर मुख्यमंत्री hemant Soren के हाथ में नहीं है बल्कि बिचौलियों और आयोग के हाथ में है। राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने यह भी आरोप लगाया कि सोरेन के दो साल के शासन के दौरान तीन हजार से अधिक कमजोर और अक्षम दलित और आदिवासी महिलाओं का शोषण और अत्याचार किया गया। यहाँ प्रदेश भाजपा के अनुसूचित जाति मोर्चा की कार्यकारिणी की बैठक को संबोधित करते हुए दास ने कहा, राज्य की बागडोर मुख्यमंत्री hemant Soren के हाथ में नहीं बल्कि बिचौलियों और कमीशन लेने वालों के हाथ में है। झारखंड के किसानों के बीच रबी फसल के लिए पैंतालीस हजार क्विंटल बीज बांटेगी सरकार। झारखंड सरकार ने रबी फसलों के लिए किसानों के बीच पैंतालीस हजार चार सौ पचासी क्विंटल बीज वितरण का लक्ष्य तय किया है। अक्टूबर से अब तक अठारह हजार चार सौ अठारह क्विंटल बीज का उठाव हो चुका है। बता दें, झारखंड सरकार के कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग द्वारा आधिकारिक तौर पर यह जानकारी दी गई है। बताया गया है कि किसानों की सुविधा के लिए 2021 में पहली बार सीड टोकन के माध्यम से बीज वितरण की शुरुआत की गई है। इसके लिए सभी जिलों में कैंप लगाए गए हैं। दी गई जानकारी के अनुसार झारखंड में खरीफ फसलों के लिए किसानों के बीच रिकॉर्ड मात्रा में बीज का वितरण किया गया था।
पंचायत चुनाव की मांग को ले भाजपा बनाएगी दबाव। पंचायत चुनाव की मांग को लेकर भाजपा राज्य सरकार पर दबाव बनाएगी। भाजपा प्रदेश मुख्यालय में शनिवार को आयोजित प्रदेश पदाधिकारियों की बैठक में इस बाबत सहमति बनी। प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश की अध्यक्षता में आयोजित बैठक में 15 नवंबर को भगवान बिरसा मुंडा की जयंती पर जनजातीय गौरव दिवस को बूथ स्तर पर बनाने का निर्णय भी लिया गया। बैठक में प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने भगवान बिरसा मुंडा की जयंती 15 नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाने जाने के लिए प्रधानमंत्री का आभार भी जताया। डब्लू सिंह को गिरफ्तार करवाने पर पाँच लाख का इनाम। झारखंड के पलामू जिले के कुख्यात अपराधी डब्लू सिंह के लिए पैसे वसूलने के आरोप में पलामू पुलिस ने छह आरोपियों को गिरफ्तार किया है। इन सभी आरोपियों को डाल्टनगंज बस स्टैंड से गिरफ्तार किया गया। बता दें, इनके पास से पुलिस ने तेईस हजार रुपये नकद बरामद किए हैं। इधर पलामू एसपी ने कुख्यात अपराधी डब्लू सिंह उर्फ गौतम कुमार सिंह की गिरफ्तारी में मदद करने वाले को पाँच लाख रुपए इनाम देने का प्रस्ताव पुलिस मुख्यालय को भेजा है। टीएसी में राज्यपाल के अधिकारों में नहीं हुई कटौती, झामुमो। राज्यपाल रमेश बैस द्वारा जनजातीय सलाहकार परिषद के मामले में राज्यपाल की शक्तियां समाप्त करने की जानकारी राष्ट्रपति को दी गई है। मामले में झामुमो ने स्थिति स्पष्ट करते हुए कहा कि राज्यपाल के अधिकार में कहीं कटौती नहीं की गई है। झामुमो महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने शुक्रवार को कहा कि टीएसी में राज्यपाल के अधिकार को लेकर भ्रम पैदा किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि टीएसी शुद्ध रूप से गवर्नर की एक एडवाइजरी कमेटी है जो गवर्नर को सलाह देती है, इनको गाइड नहीं करती। उस पर निर्णय गवर्नर को लेना है। श्री भट्टाचार्य ने कहा कि टीएसी के माध्यम से पांचवी अनुसूची में गवर्नर को जो पावर है उस पावर को कहीं से कम नहीं किया गया है। यह भ्रम है। टीएसी का गठन करना मंत्रिमंडल का काम है। हजारीबाग में अवैध मिनी गन फैक्ट्री का खुलासा। झारखंड के हजारीबाग जिले के विष्णुगढ़ थाना क्षेत्र के सात माइल मोड़ के पास स्थित एक घर में छापेमारी कर पुलिस ने अवैध रूप से संचालित मिनी गन फैक्ट्री का उद्भेदन किया है। इस दौरान पुलिस ने देसी बंदूक, देसी कट्टा व हथियार बनाने का उपकरण बरामद किया है। मिनी गन फैक्ट्री से दो अपराधियों को भी गिरफ्तार किया गया है। पकड़े गए आरोपियों से विष्णुगढ़ एसडीपीओ सिलवार स्थित मुफस्सिल थाना में पूछताछ कर रहे हैं। गुमला में हाथियों के आतंक से बचाव के लिए बंगाल से भरनो पहुँची स्पेशल टीम। भरनो प्रखंड के रायकेरा जंगल में बीते दिनों एक ग्रामीण की हाथी ने कुचलकर मार डाला था। इसके बाद वन विभाग गुमला ने हाथी को भरनो के इलाके में खदेड़ कर सुरक्षित जोन में भेजने में जुटी है। बता दें, इसके तहत बंगाल से आई हाथी भगाने की टीम शुक्रवार को भरनो प्रखंड पहुँची।
टीम द्वारा रायकेरा व आसपास के इलाकों में हाथी की तलाश की जा रही है ताकि हाथी की सुरक्षित भरनों से निकाल कर हाथी के रहने वाले इलाके में भेजा जा सके। झारखंड आंदोलनकारियों में एक समान सुविधा बहाल हो। झारखंड आंदोलनकारी मोर्चा की ओर से शनिवार को बिहार क्लब में सम्मेलन का आयोजन किया गया। संगठन के केंद्रीय संयोजक मुमताज अहमद खान की अध्यक्षता में हुई सम्मेलन में वक्ताओं ने झारखंड आंदोलनकारियों को तृतीय और चतुर्थ श्रेणी की नौकरी में पाँच प्रतिशत आरक्षण, पेंशन में बढ़ोतरी, आयोग के नाम से वनांचल शब्द हटाने पर मुख्यमंत्री hemant Soren को साधुवाद दिया। वक्ताओं ने राज्य स्थापना दिवस पर झारखंड बंद की कुछ संगठन की ओर से की गई घोषणा की निंदा की। ऐसी कमेटी से बंद को वापस लेने को कहा गया। कार्यक्रम में सरकार से केवल आंदोलनकारी मामले को लेकर कैबिनेट की विशेष बैठक बुलाकर निर्णय लेने, सभी आंदोलनकारियों को एक श्रेणी में रखकर एक समान पेंशन और अन्य सुविधा देने की मांग की गई। सभी जनजाति समाज हिंदू हैं, कड़िया मुंडा। विश्व हिंदू परिषद के केंद्रीय न्यासी एवं पूर्व लोकसभा उपाध्यक्ष पद्म भूषण कड़िया मुंडा ने कहा कि संगठन की झारखंड प्रांत कमेटी की ओर से 15 नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस मनाया जाएगा। विश्व पटल पर जनजातीय समाज की अपनी गौरव गाथा है। झारखंड के कई जनजातीय समुदाय में वीर सपूतों ने अनुकरणीय कार्य किए। वीर सपूतों ने अपनी संस्कृति और धर्म की रक्षा सहित स्वाधीनता आंदोलन के संघर्ष किए हैं। उन समस्त महापुरुषों के गौरव को समाज के बीच स्मरण कराने के भाव से भगवान बिरसा मुंडा की जयंती पर सभी पंचायत, प्रखंड और जिला केंद्र में कार्यक्रम का आयोजन होगा। उन्नीस नवंबर से शादी का लग्न शुरू। प्रबोधिनी एकादशी पर भगवान शालिग्राम और तुलसी जी का विवाह होगा। इसके साथ ही मांगलिक कार्य शुरू हो जाएंगे। बता दें, उन्नीस नवंबर से वैवाहिक लग्न शुरू हो रहे हैं। इस दिन से विवाह वाले घरों में शुभ लग्न के गीत गूंजने लगेंगे। पंडित मिश्रा ने बताया कि 16 दिसंबर से खरमास लग्न लग रहा है। इस दिन सूर्य दोपहर दो बजकर दस से धनु राशि में प्रवेश करेगा। वहीं 14 जनवरी 2022 की रात आठ चौंतीस पर सूर्य मकर राशि में प्रवेश करेंगे। 15 जनवरी को इसका पुण्यकाल है, जिस कारण से इस दिन से पुनः लग्न शुरू हो रहे हैं। धन्यवाद।